नमस्ते दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं सिमोकोड प्रो भी का एक चीज़ के बारे में। तो उसमें आप सब लोग को पता होगा, बहुत सारी जगह में आप लोग पूछते हैं कि सिमोकोड का wiring किस तरह से होता है। तो ये एक हमारा drawing बना हुआ है, इसी तरह से सिमोकोड का wiring होता है, जो कि एक बेसिक drawing है, जो कि एक ड्यूअल शटर का drawing है। तो उसमें किस तरह से करना है आप इस वीडियो में हम लोग पूरा देखेंगे, किस तरह से drawing में कनेक्ट किया जाता है, उसमें क्या क्या पॉइंट दिया रहता है, connection टर्मिनेशन पॉइंट। दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोग देखे थे क्या क्या टर्मिनल देता हुआ है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसमें क्या क्या wiring किस तरह से किया जाता है। सिंपल सा wiring है, तो चलिए इस वीडियो में शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो टाइप का drawing यहाँ पे दिया हुआ है। एक होगा ये वाला पावर drawing, जो कि हमारा जिसको पावर wiring कर बोलते हैं, क्योंकि ये थ्री फेज हमारा आर वाई बी यहाँ पे रहा, इसको एम पी सी बी रहा है थ्री पोल का T P M P C B, जो कि मोटर कंट्रोल बोलते हैं इसको, motor protection circuit breaker, motor control के लिए। तो थ्री फेज में इसमें ओवरलोड का भी रहेगा, ओवर टेम्परेचर का भी रहेगा, सभी इसमें हमारा प्रोटेक्शन रहेगा एम पी सी बी का। तो एम पी सी बी के बाद हमारा ये जो करंट मॉड्यूल जो दिखाते हैं लास्ट में आपको दिखाया था, करंट मेजरिंग मॉड्यूल के अंदर से तीन तार, वही जो तार है वो घुस के जाएगा, तो उसके अंदर में सिटी लगा हुआ है, तो सिटी उसका करंट तीनों का अलग अलग सेंस कर देगा। तो यहाँ पे ये जो तीन तार है यहाँ पे गया है आर वाई बी का, तीनों वायर इसके अंदर जाके मेन कंडक्टर पे लगेगा, और मेन कंडक्टर जब पिकअप करेगा सी जो लिखा हुआ है यहाँ पे, तो थ्री फेज हमारा मोटर में सीधा चला जाएगा आर वाई बी के तरह, तो मोटर हमारा घूमने लगेगा। तो ये हो गया हमारा पावर drawing, और ये हो गया, ये जो पार्ट है ये हमारा हो गया कंट्रोल drawing. तो इसमें दो पार्ट हो गया, तो दो पार्ट जो है हमारा आपको तो पता होगा, ये एक हो गया हमारा जो करंट मेजरिंग मॉड्यूल, एक हो गया ये हमारा जो बेसिक यूनिट सिमोकोड प्रो भी लिखा हुआ है बेसिक यूनिट, और ये हो गया हमारा डीएम मॉड्यूल जो डिजिटल इनपुट आउटपुट मॉड्यूल। फिलहाल अभी तो इसमें सिंपल सा drawing है, तो इसमें अभी connection कुछ किया नहीं, क्योंकि इतना इनपुट आउटपुट अभी था नहीं ज़रूरत, तो इसको अभी कुछ connection किया नहीं यहाँ पे। तो सिर्फ इसमें ही connection दिया हुआ है, इनपुट चार दिया हुआ है, आउटपुट दो निकला हुआ है इसमें से। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से connection कर दिया जाता है। पावर wiring तो पूरा सिंपल है, आप देख सकते हैं तीनों वायर जो जा रहा है, बस करंट मेजरिंग मॉड्यूल के अंदर से जो होल है उसके अंदर से घुसा के इसको ले जाना है, और ये क्या करेगा करंट को सेंस करता रहेगा। और यहाँ से एक रिबन केबल आके लगता है हमारा सिमोकोड प्रो भी में, जो कि ये वाला केबल है। तो यहाँ पे हमारा करंट सेंस करके ये बता दिया कि इसमें भी करंट क्या है ये बता दिया इसको। तो यहाँ पे पावर में हमारा काम खत्म हो गया, सिर्फ सी एम एम मॉड्यूल लगा देने से करंट मेजरिंग मॉड्यूल जो कि इसका रेटिंग का है, ये जो फीडर है उसी के रेटिंग के मैच करने वाला मॉड्यूल लगा हुआ है। तो अभी जो हमारा यहाँ पे बेसिक यूनिट लगा है उसके तरफ चलते हैं।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे 110 वोल्ट वाला यहाँ पे सप्लाई दिया हुआ है, जो कि हमारा Simocode का मेन ऑक्सिलरी सप्लाई जो रहता है वो Simocode का आप देख सकते हैं। जैसे लास्ट वीडियो में हम लोग देखे थे सारे टर्मिनल पॉइंट क्या क्या कौन सा यूज़ के लिए यूज़ हुआ है। तो ए वन ए टू जो दिया है Simocode का ऑक्सिलरी पावर सप्लाई है। यहाँ पे 110 वोल्टेज देने से इसमें ये एक्टिवेट हो जाएगा, काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। तो इसके लिए इसको अलग से ऑक्सिलरी पावर सप्लाई जरूरत पड़ेगा, जो कि ए वन ए टू पे लगा हुआ है। आप देख सकते हैं इसमें हमारा 110 वोल्ट वाला यहाँ पे एक एफ ट्वेंटी वन करके एक एम सी भी लगा हुआ है, जिसको ऑन करने से 110 वोल्ट वाला फेज और न्यूट्रल दोनों, यहाँ फेज न्यूट्रल दोनों वायर है, दोनों सीधा जाएगा हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट में। और इसमें क्या होता है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 24 वोल्ट का भी पॉइंट है, 8 नंबर टर्मिनल जो रहता है 24 वोल्ट इसके अंदर से ये निकलता है। यहाँ पे 110 वोल्टेज दिए और उसके बाद ये 24 वोल्ट वाला यहाँ से निकला, इसको 24 वोल्ट निकलने के बाद ये इसमें क्या होगा कि सभी इनपुट में ये जाएगा। यहाँ से देख सकते हैं 24 वोल्ट निकल के कॉमन जैसा आ गया, यहाँ पे in one, in two, in three, in four सभी में अंदर घुस गया है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि R three, R two, R four ये सब लगा हुआ है, हमारा पुश बटन लगा हुआ है। यहाँ पे हमारा field L P B S stop bus button लगा हुआ है। यहाँ पे हमारा फील्ड से जो स्टॉप कमांड होता है यहाँ से देंगे, और पैनल का हेल्दी वाला यहाँ से एक रखा हुआ है, और मोटर का फील्ड स्टार्ट यहाँ पे लगा हुआ है, और मोटर रन का फीडबैक जो आएगा इसमें लगा हुआ है। मतलब ये जो डिवाइस है ये ऑन करेगा और ऑन हुआ कि नहीं ये फीडबैक भी खुद लगा, मतलब इसी तरह से डिजाइन किया जाता है। यहाँ पे सी वाला जो लगा हुआ है ये सी को आउटपुट से हमारा कॉन्टैक्टर, हमारा आउटपुट वन से कॉन्टैक्टर वन लगा दिया यहाँ पे, वही फेज को लाके यहाँ पे कॉमन में दे दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं वही फेज आया सीधा, इसको घुमा के यहाँ पे कॉमन में दे दिया, जो हमारा रिले आउटपुट टाइप था, ट्रांजिस्टर टाइप। तो यहाँ पे दे देने से ये जो है ये हमारा आउटपुट वन में निकलेगा, आउटपुट टू में भी निकलेगा। इसको हम प्रोग्राम कर देंगे कब कब ये निकलेगा। तो आउटपुट वन से जो निकल रहा है हमारा वोल्टेज, इसमें न्यूट्रल लगा दिया नीचे में कॉयल में कॉन्टैक्टर का, जो कॉन्टैक्टर हमारा यहाँ पे था, हमारा सी वाला जो मेन कॉन्टैक्टर था पावर कॉन्टैक्टर, उसी का कॉयल को सप्लाई यहाँ पे दे दिया हमने। तो नीचे से न्यूट्रल लगा दिए और 110 वोल्ट यहाँ से जो आया फेज वाला ऊपर से टैपिंग लगे, तो इसको क्या किए कि यहाँ से घुमा के हमारा आउट वन से दे दिए। तो आउट वन से जब पिकअप होगा आउट वन, तो हमारा के सी पिकअप हो जाएगा। सी पिकअप होने से हमारा मोटर हमारा चलने लगेगा। सी मतलब हमारा मेन कंडक्टर, ये पिक हो जाएगा तो मोटर हमारा चलने लगेगा। तो आउट टू जब पिकअप होगा, तो आउट टू जब पिकअप होगा हमारा ऑन फीडबैक के लिए, ऑन इंडिकेशन के लिए ऑन आउट टू पिकअप होगा तो ऑन भी हमारा चलता जाएगा। तो इसको हम डिले करके कर सकते हैं, तुरंत भी कर सकते हैं, मतलब आउट वन ऑन होगा, आउट टू भी ऑन होगा, दोनों एक साथ ऑन होगा। मतलब इसमें से दिखेगा आपको कौन मेन कंडक्टर ऑन करेगा और ये एक लाइट जला देगा, 110 वोल्ट वाला लाइट। न्यूट्रल नीचे से लगा हुआ है, ऊपर से यहाँ से कॉमन से जाके यहाँ से एनओ में एनसी बन के हमारा आउटपुट टू में आएगा। तो ऊपर में जो दिया हुआ है चार इनपुट आप समझ लिए। पहले हो गया स्टॉप पुश बटन फील्ड से, पैनल हेल्दी है तो ये वाला लग के रहेगा, मोटर फील्ड से स्टार्ट कमांड देंगे, जैसे ये स्टॉप हो गया, ये स्टार्ट कमांड और ये मोटर का रन का फीडबैक। मतलब यहाँ से जो कमांड दिया हम लोग आउट वन से मोटर का ऑन करने के लिए, ये जब पिकअप करेगा तो यहाँ से उसका एक फीडबैक लिया होगा यहाँ पे। ये जब पिकअप करेगा तो ये जो एन सी एन ओ है ये एन सी हो जाएगा, तो मोटर चल रहा है करके इसको एक फीडबैक मिलेगा कि मोटर अभी रन का फीडबैक है ये। तो इसमें इन फोर में हमारा एक फीडबैक आएगा। तो सबसे पहले हमारा इंटरलॉक क्या रहेगा कि मोटर चलने के लिए ये स्टॉप पुश बटन लगना चाहिए और पैनल हेल्दी रहना चाहिए। ये दोनों इनपुट अगर हमारा आएगा तब जाके जब हम स्टार्ट कमांड देंगे तब हमारा ये पिकअप करेगा और ये पिकअप करने के बाद हमारा ये जो फीडबैक है ये फीडबैक मिलेगा, तो ये इसको ये परफेक्टली चलेगा। मतलब उसका मतलब क्लोज लूप है। यहाँ से हमारा दो इंटरलॉक दे दिए, दो इंटरलॉक हेल्दी रहेगा पहले, एल पी बी स्टॉप हमारा स्टॉप का कमांड रहेगा, एन सी रहेगा यहाँ से, तो ये घूम के ये फीडबैक आएगा। पैनल हेल्दी रहेगा तो यहाँ से चौबीस वोल्ट घूम के इधर आएगा इन टू में। तो ये दोनों कमांड हमारा इंटरलॉक हमारा सबसे पहले आएगा, ये आएगा तब जाके स्टार्ट कमांड लेने के लिए ये रेडी होगा। जब स्टार्ट कमांड आप दबाएंगे इसको तो स्टार्ट कमांड आया, होल्डिंग वाला लगा दिए तो इसको दबा के रखा तो हमारा स्टार्ट कमांड आया। स्टार्ट कमांड आने के बाद हमारा आउट वन आउट टू दोनों पिकअप हुआ। आउट टू में हमारा लाइट जला कि ऑन हो गया। आउट वन जो है हमारा सी वाला पिकअप किया, जो सी वाला हमारा मेन कॉन्टैक्टर को पिकअप किया आउट वन। और ये जो पिकअप हुआ, ये पिकअप हुआ कि नहीं उसका साइड में जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट रहता है उसमें से हम लोग फीडबैक लिए, ये वाला मोटर रन का फीडबैक जो कि इन फोर में लगा हुआ है। तो सेम सिस्टम आपको अगर और भी इनपुट आउटपुट चाहिए तो आप इसमें भी चार इनपुट और नीचे भी दो आउटपुट है, आप यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक्सपेंशन मॉड्यूल है, डिजिटल मॉड्यूल, डीएम मॉड्यूल बोलते हैं उसको। अभी फिलहाल ज़रूरत नहीं था तो इसको कॉमन connection नहीं किया है। अगर आपको चाहिए तो यहाँ से फेज और न्यूट्रल आप यहाँ से टैपिंग करके लगा सकते हैं। उसमें न्यूट्रल में न्यूट्रल लगा देंगे और जो फेज चाहिए वो फेज हमारा यहाँ पे दे देंगे, तो ये इनपुट आउटपुट की तरह काम करेगा। यहाँ पे फेज इधर से लेके दे दिए इसको। तो बहुत बढ़िया सिंपल से wiring है, आप देख सकते हैं। फिर से एक बता देता हूँ, यहाँ में हमारा पावर का wiring हो गया। पावर wiring में हमारा के जो करंट मेजरिंग मॉड्यूल था उसको उसके अंदर से तीन फेज केबल निकाल दिए और हमारा सी एम एम से एक रिबन केबल लग गया हमारा प्रोफिबस मॉड्यूल का जो बेसिक यूनिट में, जो इसमें प्रोफिबस जो रहता है ये इधर से ही कनेक्ट होके जाएगा पीएलसी को। तो उसके बाद हमारा जो चौबीस वोल्ट यहाँ पे दो ऑक्सिलरी सप्लाई दे दिए इसको, एक सौ दस वोल्टेज और न्यूट्रल, उसमें से चौबीस वोल्ट निकाल के चौबीस वोल्ट इसमें निकल जाएगा। इसके अंदर पावर सप्लाई बोर्ड लगा हुआ है, वो एक सौ दस वोल्टेज एसी से चौबीस वोल्ट डीसी बना देगा। तो यहाँ से क्या हुआ कि यहाँ पे हमारा 24 वोल्ट ऊपर गया निकला कॉमन के लिए, तो ये चारों में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, चारों इनपुट में। चारों इनपुट से पहला वाला in one, in two, in three, in four, चार इनपुट यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। तो इसमें से स्टॉप पुश बटन वाला एक दे दिया, एक पैनल हेल्दी का दे दिया, एक मोटर फील्ड से स्टार्ट कमांड के लिए दे दिया और मोटर का रन रन फीडबैक के लिए एक दे दिया। और नीचे में हम देखेंगे तो दो आउटपुट यूज हुआ है हमारा, एक आउटपुट यूज हुआ है कॉन्टैक्टर ऑन करने के लिए, एक आउटपुट यूज हुआ है हमारा लाइट जलाने के लिए, ऑन इंडिकेशन के लिए। तो सिंपल सा wiring है। तो इसके अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे यही जो wiring किए उसके हिसाब से हमारा प्रोग्राम किस तरह से रहेगा, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो वीडियो को देखते देखने से के लिए इंतज़ार करते रहिए और चैनल को फॉलो कीजिए, उसमें वीडियो में आपको मिल जाएगा अगले वीडियो में किस तरह से इसका सेटअप पैरामीटर करना है, सेम सिस्टम सेम wiring में पैरामीटर किस तरह सेटअप करेंगे।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगा Comment करके ज़रूर बताइए, जिससे हमको और अच्छे वीडियो बनाने में फ़ायदा हो। उसके साथ साथ आपको जो भी टॉपिक के बारे में जानकारी चाहिए वो भी आप बोल सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो कृपया उसे लाइक करें, दोस्तों के बीच में Share करें ताकि सबका नॉलेज बढ़ सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय।